Hello class 10th students, now let us continue with the chapter. तो फर्स्ट चैप्टर हिस्ट्री का आज उसका हम थर्ड पार्ट पढ़ेंगे, The age of revolutions 1830 to 1848। इसमें कौन सी बातें कही गई हैं? जैसा कि हम जान ही रहे हैं कि यूरोप के में जो रिवोल्यूशंस हुए थे, क्रांति हुई थी स्वतंत्र देश बनाने के लिए, उसी से संबंधित यह ये भी पार्ट हिस्सा है। अब इसमें हम पर्टिकुलरली कुछ हिस्सों के बारे में एक एक करके पढ़ेंगे। तो एज ऑफ रिवोल्यूशन जो 1830 से 1848 तक हुआ, इसमें कौन-कौन सी बातें हुई ये हम देखेंगे। कंजर्वेटिव जो थे वो अपने पावर को संगठित कर, करना शुरू कर दिया था उन्होंने। ये जो फर्स्ट लाइन आप देखिए क्या है, the conservative regime try to consolidate their power. और लिबरल जो थे, liberal and nationalist came to be increasingly associated with the revolution in many regions of Europe, such as Italian and German states, uh, the provinces of Ottoman Empire, Ireland and Poland. अब इतनी चीज जगहों के ऊपर इन्होंने, अ, शुरू कर दिया था अपना, अपनी क्रांति को। अ, अब कंजर्वेटिव जो थे वो अपने पावर को संगठित कर रहे थे, लेकिन लिबरल जो थे वो चुप नहीं बैठे हुए थे। अ, नेशनलिज्म जो था वो धीरे-धीरे क्रांति से जुड़ने लगा था और यूरोप के कई हिस्से में, जैसे इटली, जर्मन स्टेट्स और कुछ ऑटोमान एम्पायर का हिस्सा था, आयरलैंड, अ, कुछ प्रोविंसेस थे, आयरलैंड था, पोलैंड था, इन सब जगहों पर क्रांति शुरू हो गई थी। और इसके लीडर जो थे वो ज़्यादातर पढ़े लिखे मिडिल क्लास को बिलोंग करते थे, इन्हें एलीट कहा जाता था। और क्योंकि ये अभिजात वर्ग से आते थे, एलीट का अगर शुद्ध हिंदी में कहें अर्थ जो है वो अभिजात वर्ग होता है। अभिजात वर्ग कौन होते हैं? जिनके पास धन होता है और थोड़ा पॉलिटिकल पावर होता है, प्रभाव भी होता है, उनको एलीट कहा जाता है। इनके साथ के जो लोग थे, अ, वो प्रो-, प्रोफेसर्स थे, पढ़े लिखे हुए लोग थे, प्रोफेसर थे, स्कूल के टीचर्स थे, क्लर्क थे और कुछ कमर्शियल मिडिल क्लास के लोग थे, अ, जो इनके साथ आकर मिल गए थे क्रांति करने में, जो कन-, अ, जो लिबरल नेशनलिस्ट थे उनके साथ। पहला उथल पुथल, उथल पुथल जो था वो फ्रांस में शुरू हुआ। ये देखिए, the first upheaval took place in, in France in 1830, July 1813 को यहाँ पर ये जो, अ, क्रांति थी वो उथल पुथल शुरू हो गई। पहले भी हम बात कर चुके हैं कि ये बड़े सशंकित रहते थे फ्रांस से कि हर समय जो भी मुसीबत होती है फ्रांस से शुरू होती है, तो इस मामले में भी फ्रांस से ये तमाशा शुरू हुआ।
जिस बोर्बोन फैमिली को के राजाओं को 1850 में गद्दी पर बिठा दिया गया था कंजर्वेटिव्स द्वारा उन्हें लिबरल नेशनलिस्ट रिवोल्यूशनरीज ने क्या किया, उखाड़ कर फेंक दिया 1830 में। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की स्थापित कर दी गई वहाँ पर फ्रांस में और कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की आप समझते ही होंगे, जैसे राजा को संविधान के हिसाब से चलना पड़ता है, यानी संविधान में जो पावर उसको दिए गए हैं उसके अकॉर्डिंग उसको काम करना होता है। जैसे आपको एग्जाम्पल भी मैं बता देती हूँ अभी का, अभी जैसे इंग्लैंड में आप देखिए जो मोनार्क हैं चार्ल्स थर्ड, वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क हैं, है ना। क्वीन एलिजाबेथ टू की जब डेथ हुई तो उसके बाद उन्हें वहाँ का मोनार्क, यूके का मोनार्क बनाया गया है। उसी तरह से फ्रांस में उस समय कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्क के रूप में लुई फिलिप्पी को बिठाया गया था। उस समय मेटरनिच ने कहा था कि जब भी फ्रांस छींकता है तो पूरे यूरोप को जुकाम हो जाता है। हमने पहले भी बात कही थी कि ये जो हमेशा ही फ्रांस को से ये परेशान रहते थे कि कोई भी उथल पुथल और परेशानी जो है फ्रांस से ही स्टार्ट होती है और पूरे यूरोप में फैल जाती है। इसलिए मेटरनिच के जो शब्द हैं वो आप याद रखिएगा, when France sneezes the rest of Europe catches cold. France छींकता है तो पूरे यूरोप को जुकाम हो जाता है। जुलाई में ऐसी क्रांति ब्रुसेल्स में हुई, जो कि अभी बेल्जियम की राजधानी है। इसकी वजह से बेल्जियम किंगडम ऑफ नीदरलैंड से टूटकर अलग हो गया था, है ना। जब ये क्रांति हुई बेल्जियम में, ब्रुसेल्स में, तो क्या हुआ, बेल्जियम जो है वो यूनाइटेड किंगडम ऑफ नीदरलैंड से टूटकर अलग हो गया था। इन सभी घटनाओं के का असर यूरोप के दूसरे देशों पर भी पड़ने लगा। अब ये क्या है, धीरे धीरे करके बाकी जगह जो नेशनलिस्ट थे यूरोप में वो भी एक्टिव हो गए। राष्ट्रवाद की फीलिंग ग्रीक में भी फैल गई और ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस शुरू हो गया। ग्रीस फिफ्टीन सेंचुरी में ऑटोमान एम्पायर का हिस्सा हुआ करता था। जो ग्रीस एक देश, एक छोटा सा देश है यूरोप में, वो ऑटोमान एम्पायर का उस समय फिफ्टीन सेंचुरी में ऑटोमान एम्पायर का हिस्सा हुआ करता था। और जब दूसरे देशों की तरह, और इसलिए क्या हुआ, ग्रीक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस यहाँ पर शुरू हो गया जब इसका प्रभाव ग्रीक पर भी पड़ा, इस इन आंदोलनों का, ये इन रिवोल्यूशंस का। ग्रीस पंद्रहवीं शताब्दी में जब ऑटोमान एम्पायर का हिस्सा था तब, और यूरोप में जब दूसरी जगहों पे राष्ट्रवाद आया तो ग्रीस भी इसमें अछू, इससे अछूता तो नहीं रहा और उनका स्ट्रगल भी शुरू हो गया। और ये स्ट्रगल उनका 1821 से स्टार्ट हुआ, सो अपनी स्वतंत्रता के लिए कि भाई हमें स्वतंत्रता चाहिए, हम ऑटोमान एम्पायर के साथ नहीं रहना चाहते हैं। उन्होंने उसके लिए कई कारण भी उन्होंने बताए और यूरोप के दूसरे देश जो थे वो ग्रीस के साथ हो लिए, इसलिए साथ हो लिए कि उनको लगा कि हमें सपोर्ट करना चाहिए ग्रीक को। क्यों सपोर्ट करना चाहिए, चलिए आगे देखते हैं।
ग्रीस के राष्ट्रवादी नेताओं को सपोर्ट मिल रहा था उन लोगों से जो ग्रीस से बाहर एग्जाइल में रह रहे थे। कुछ लोगों को देश निकाला दे दिया गया था, वो बाहर रह रहे थे, वो लोग भी सपोर्ट कर रहे थे ग्रीस को कि हाँ हाँ तुम स्वतंत्रता के लिए लड़ो। कुछ वेस्टर्न यूरोपियन देश ग्रीस को सपोर्ट कर रहे थे, कुछ यूरोपियन कंट्री भी ग्रीस को सपोर्ट कर रहे थे, क्योंकि ग्रीस अपनी कल्चर के लिए बहुत प्रसिद्ध था। ग्रीक कल्चर जो था तब बहुत ही बहुत ही प्रभावशाली था। और ग्रीस को यूरोपियन सिविलाइजेशन का क्रेडल, पालना जो होता है ना, जिसमें छोटे बच्चों को बिठा सुलाते हैं, झुलाते हैं, तो ग्रीस को यूरोपियन सिविलाइजेशन का पालना भी माना जाता है। मतलब यहीं से कहा जाता है कि यूरोप की सिविलाइजेशन की शुरुआत हुई थी। उन्होंने लोगों को मोबिलाइज़ करना शुरू कर दिया, ग्रीस को सपोर्ट करने के लिए कहना शुरू कर दिया, और ताकि वो अपने आप को एक मुस्लिम साम्राज्य से अलग कर सके। ऑटोमान एम्पायर एक मुस्लिम साम्राज्य था, उससे वो कोशिश कर रहा था कि अपने आप को मैं अलग कर लूँ। एक अंग्रेज कवि जिनका नाम लॉर्ड बायरन था, उन्होंने न सिर्फ युद्ध के लिए पैसा इकट्ठा किया, बल्कि ग्रीस को स्वतंत्रता दिलाने के लिए लड़ने के लिए भी गए। लॉर्ड बायरन बहुत ही फेमस पोइट हैं इंग्लिश लिटरेचर में, ताकि ग्रीस को ऑटोमान एम्पायर से फ्री किया जा सके। लॉर्ड बायरन की बाद में 1824 में फीवर से मृत्यु हो गई थी। फिर एक ट्रीटी, संधि वार्ता हुई और इस ट्रीटी को ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल कहा जाता है, जो कि 1832 में हुआ था। कहा जाता है कि इसके बाद ग्रीस को, ग्रीस एक स्वतंत्र देश बन गया था। और इस कहानी के बाद हम और एक नई कहानी, कैसे इस जो नेशनलिज्म का भाव था उसको फैल फैलाने में इस रोमांटिक इमेजिनेशन और नेशनल फीलिंग, इसका क्या संबंध है, कैसे रोमांटिक इमेजिनेशन ने नेशनलिस्ट फीलिंग यूरोप में फैलाने में मदद की थी, इसके बारे में हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। यानी थ्री पॉइंट वन में हम इसकी फिर मैं मैं एक्सप्लेन करूँगी आपको कि कैसे इस नेशनलिस्ट रोमांटिक इमेजिनेशन ने नेशनली नेशनलिस्ट फीलिंग को बढ़ाने में, लोगों के बीच फैलाने में, उस समय बहुत सारे अनपढ़ लोग भी थे, कैसे उनके मन में ये भाव आए कि वो एक राष्ट्र के अंदर रहने वाले लोग हैं, ये सब फीलिंग को बिठाने में कैसे रोमांटिक इमेजिनेशन ने मदद की थी, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। आपको वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताएं और इसे लाइक और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you very much.